हेलो दोस्तों welcome to my channel Savi.B और आज हम जा रहे हैं दिवाली की शॉपिंग के लिए। तो दिवाली में वैसे तो काफ़ी टाइम है, पर कुछ सामान हम पहले से भी लेने वाले हैं। पीछे मम्मी आ रही हैं और हम अभी घर से निकल चुके हैं।
तो दिवाली शॉपिंग में सबसे पहले हम पहुँचे ज्वेलर शॉप में तो वहाँ पे हम मम्मी के लिए पायल लेने के लिए गए थे। तो यहाँ पे बहुत सारी पायलें हम देख रहे थे और दो तीन हमें काफ़ी पसंद आई। तो मम्मी ने बोला, देखो जो थोड़ा लेटेस्ट डिज़ाइन हो वो तुम लो। तो यहाँ पे मम्मी के पैरों में भी डाल के देखी गई कि कैसी लगती है। फिर वहाँ से हम निकले और फिर मम्मी ने सब्ज़ी ली, गोभी और गोभी की गुझिया काफ़ी पसंद है तो वो हम बनाएँगे। उसके बाद सबसे फेवरेट जगह पे हम पहुँचे, यानी कि खिलौनों की मार्केट में पहुँच गए। और वहाँ पे मैंने जैसे कि पहले के व्लॉग में भी बताया है आप सभी को कि मम्मी को मिट्टी के खिलौने इतने ज़्यादा पसंद है कि वो दिवाली में बहुत ज़्यादा ही खिलौने ख़रीदती हैं। और यहाँ पे जैसे ही खिलौने दिखे उन्हें, बस वो सीधे टूट पड़ी और उन्होंने सबसे पहले ये सेट ले लिया। और उसके बाद उन्हें ये मोर काफ़ी पसंद आया। एक्चुअली मुझे भी काफ़ी पसंद आया ये मोर। फिर हाँ मम्मी दूसरे शॉप पे गई, फिर हम वहाँ पे देखते हैं कि बहुत अच्छे अच्छे बहुत बड़े बड़े और खूबसूरत से गुल्लक बिक रही थी। तो गुल्लक लेनी भी थी तो वहाँ पे मम्मी ने एक गुल्लक ली। हालाँकि अभी हमें काफ़ी गुल्लक लेनी है ऋतिक के लिए, रिशु के लिए, पापा के लिए। तो भी हमें गुल्लक लेनी है, पर मम्मी को एक पसंद आ गई थी, काफ़ी बोली कि ये रेड वाली मुझे अच्छी लग रही है और साइज़ भी इसका ठीक लग रहा है तो ये हम ले लेते हैं। तो उन्होंने गुल्लक ली और उसके बाद फिर हमने एक चीनी मिट्टी का छोटा सा मर्तबान लिया और उसके बाद क्योंकि वो मुझे काफ़ी क्यूट लग रहा था छोटा सा, ये देखिए ये इसका डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छा लगा और इसलिए भी मैंने बोला कि ये वाला ले लो मम्मी। और उसके बाद फिर ये देखिए मेरी नज़र जैसी ही पड़ती है शिवलिंग पे, मेरी तो मतलब नज़र ही नहीं हटती है। इतना सुंदर, इतना अच्छा, छोटे से लेके बड़े तक के साइज़ के सारे शिवलिंग मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे। और ये वाला शिवलिंग मुझे काफ़ी पसंद आया क्योंकि मुझे रीशु जी को देना है शिवलिंग। तो मम्मी ने बोला कि वो काफ़ी बड़ा है, उतना बड़ा शिवलिंग घर में नहीं रखते हैं। ऐसा बोलते हैं कि आपको अगर घर में शिवलिंग रखना है तो अंगूठे के साइज़ का शिवलिंग रखना चाहिए घर में, तो मैंने इसलिए छोटा वाला लिया। और उसके बाद फिर हम दूसरी शॉप पे जाते हैं तो वहाँ पे क्या देखते हैं, इतनी खूबसूरत से शेर बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे थे, पर मम्मी ने शेर नहीं खरीदा, बोली कि नहीं नहीं अभी शेर मत खरीदो, सेकंड टाइम में आएँगे तो हम शेर खरीदेंगे। और ऐसा लग रहा था कि शेर स्माइल कर रहा है, बहुत अच्छा लग रहा था। तो इस शॉप में भी मैंने बोला कि वो देखो गाय बहुत अच्छी लग रही है, मुर्गे बहुत अच्छे लग रहे हैं, मुझे वो चाहिए। तो मम्मी ने बस एक मुर्गा ख़रीदा और फिर बोली नहीं नहीं अब बस चलो। तो क्योंकि अभी दिवाली में काफ़ी टाइम है और मम्मी को और भी खिलौने चाहिए, पर जो भी शॉप देखती थी ना, सच बोले तो मेरी भी नीयत ख़राब हो गई थी खिलौनों को देख के। इतने रंग बिरंगे खिलौने, हम लोग जब छोटे थे तो पापा मम्मी हमें जब साथ लेके जाते थे तो हम लोग पूरा भर भर के खिलौने लेते थे। और अभी भी वही हाल है कि हम बड़े तो हो गए हैं पर वो शौक़ अभी तक गया नहीं है। मम्मी भी और मैं भी, हम दोनों ही गए थे। चिक्की को काफ़ी मिस कर रही थी मैं कि इस टाइम पे वो होती तो कितना अच्छा लगता। और ये देखिए यहाँ पे दिए का जो सेट है ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था कि पीछे के साइड में एक लोटा दिया हुआ था और ऊपर से ये दिए लगे हुए थे, पाँच दिए। तो ये बहुत सुंदर लगा तो मैंने कहा मम्मी ये भी ले लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसको चाहे तो रंगोली पे भी रख सकते हैं तो बहुत सुंदर लगेगा, जैसे कि रंगोली के बीच में दिया रखते हैं तो ये बहुत सुंदर लगेगा। तो ये हमने लिया और उसके बाद मैंने एक छोटा दिया लिया वहाँ से। फिर यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि बिल्लियाँ वो भी स्माइल कर रही हैं, बहुत सुंदर लग रही थी। तो मैंने ज़िद की नहीं नहीं मुझे बिल्ली भी चाहिए क्योंकि आपने वहाँ पे मुझे शेर नहीं दिलाया था। तो फिर उसके बाद उन्होंने मुझे ये बिल्ली दिलाई और बहुत ही सुंदर बिल्ली लग रही थी। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि मेरा गला थोड़ा ख़राब हो गया है क्योंकि मैंने रात को दही खा ली थी और इसलिए अगर मेरी आवाज़ साफ़ नहीं आ रही हो तो उसके लिए माफ़ कीजिएगा। फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ कि गला बैठने से पहले मैं जो भी वॉइस ओवर करके वीडियोस डालूँ वो थोड़ी साफ़ आए। और यहाँ पे फिर से मैंने ज़िद की कि मुझे गाय चाहिए ही चाहिए। तो ये देखिए फिर से गाय मम्मी ने आखिर मेरे लिए ले ही ली और ये देखिए हमारी गाय आ गई हमारे हाथों में। फिर यहाँ से मम्मी बोली अब सीधे घर जाएँगे, अब कोई खिलौना नहीं लेंगे। लेकिन सच बोले रास्ते में जितने भी खिलौने की दुकान देखी ना, हर बार मेरी नीयत ख़राब होती थी कि वहाँ भी चले वहाँ भी चले, लेकिन हम नहीं गए और सीधे सीधे घर पे आ गए। घर पे चल के मैं आपको सामान दिखाती हूँ। तो ये देखिए घर पे आने के बाद ये सारा सामान रहा। तो ये रहा वो सेट जो मम्मी ने फ़र्स्ट टाइम लिया था। इसमें चूल्हा दो और दो कुल्हड़ से दिए हुए हैं, ये थाली दी हुई है, ये रहा हमारा मोर जो हमने वहाँ पे पसंद करके लिया था। उसके बाद हाथियों का दो सेट भी लिया था मम्मी ने, वो मैं नहीं दिखा पाई थी, सॉरी। और ये रही मेरी फेवरेट गाय, मम्मी का फेवरेट मुर्गा, मेरी फेवरेट बिल्ली और दिया हमने लिया था। और उसके बगल में ये जो छोटा दिया है वो मैंने शनिवार को जो मैं दिया जलाती हूँ उसके लिए लिया था, मिट्टी का दिया, क्योंकि वैसे तो जलता ही है। यहाँ पे कछुए लिए थे, बोलते हैं कि कछुए काफ़ी शुभ होते हैं, तो मम्मी ने पिछले साल मिट्टी का लिया था, लेकिन इस साल हमने चीनी मिट्टी का लिया है, दो इसलिए लेना है। तो ऋषु जी के लिए है एक और वो शिवलिंग।
तो ये मर्तबान मुझे बहुत अच्छा लगा था, इसकी वजह से मैंने लिया था। और शाम को पापा आए और उन्होंने हमारे खिलौने देखे और फिर से मम्मी के साथ मार्केट गए और वहाँ से वो ये दो सॉफ्ट टॉय लेकर आए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे थे। फिर मम्मी कुछ घर का भी सामान लेके आई थी, ये टोकरी ली थी उन्होंने और ये दो डिब्बे लिए थे जो काफ़ी खूबसूरत लग रहे थे। तो उन्होंने बोला कि मुझे अच्छे लग रहे थे इसलिए मैंने ले लिए थे। और ये घर का कुछ सामान वो लेकर आई थी। और उसके बाद पापा ने बोला मैं फिर से जाऊंगा और और खिलौने लेके आऊँगा। फिर वो अकेले गया और ये देखिए यहाँ पे बहुत देखिए कितने सारे खिलौने लेके आए थे। तो ये सारे खिलौने हमारे प्रिय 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 रीसू जी के लिए जाने वाले हैं। तो कुछ दिनों में पापा हो सकता है संडे तक रीसू जी के यहाँ जाएं। तो आज का ब्लॉग यहीं तक गाइस, बाय बाय।